Hindi Club में फिर से आपका एक बार स्वागत है। ये वीडियो विशेष रूप से सीटेट से संबंधित है। आज इस वीडियो में हम लोग सीटेट दिसंबर 2019 ENGLISH PEDAGOGY में पूछे गए प्रश्नों का सॉल्यूशन का पार्ट वन लेकर आ रहे हैं। अगर ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक बटन जरूर दबाइएगा, साथ में कमेंट करके भी बताइएगा, तभी इसका पार्ट टू आएगा। बहुत डिमांड था कि सर इंग्लिश का भी शॉर्ट ट्रिक कुछ होता है, जैसे हिंदी का होता है वैसे ही संस्कृत का होता है, वैसे ही इंग्लिश का भी होता है। जो भी भाषा आप सीख रहे हैं सबका वैसे ही होता है शॉर्ट ट्रिक। आज हम आपको लाइव दिखाएंगे। सबसे पहले तो मैं आपसे ये कहूँगा कि इंग्लिश से डरना छोड़ दीजिए, कुछ नहीं होता है, जैसे हिंदी है वैसे ही अंग्रेजी है। आपको डर क्यों लगता है? क्योंकि आपने इंग्लिश मीडियम से पढ़ा नहीं है, बस इसीलिए ना। कुछ वोकेब्स आपके पास है ना, कुछ उससे ही काम चला लेंगे। चलिए लाइव देखते हैं कैसे। अ, यहाँ हम लोग क्वेश्चन लेंगे 136 और कोशिश करेंगे इसे समझने का। A teacher wants to create a language rich environment in her class. She should, एक शिक्षिका है, वो क्रिएट करना चाहती है। क्या करना चाहती है? क्रिएट करना चाहती है। क्या क्रिएट करना चाहती है बाबू? तो यहाँ पे लिखा हुआ है, अंडरलाइन हम कर देते हैं, लैंग्वेज रिच एनवायरनमेंट। अब आपको इसका मतलब नहीं समझ में आया। रिच मतलब होता है, जैसे मैं अगर ज़्यादा अंग्रेजी नहीं जानते तो धनी समझते हैं, वातावरण, धनी वातावरण, ये क्या होता है बाबू? आपको हमने हिंदी में एक शब्द लिखवाया था, भाषा समृद्ध वातावरण, याद आया? समृद्ध वातावरण याद आया? जो हमने बताया था कि हमेशा ये क्या होता है बाबू? करेक्ट होता है। देखिएगा अंग्रेजी में इससे दो तीन क्वेश्चन निश्चित रहते हैं, ऑप्शन में भी दे देगा कि जब भी ऑप्शन में आएगा क्या आएगा? लैंग्वेज रिच एनवायरनमेंट। ये इंग्लिश में आएगा तो टिक कर देना है। हिंदी में क्या आएगा बाबू? तो भाषा समृद्ध वातावरण। तो भाषा समृद्ध वातावरण हिंदी में शॉर्ट टिक हमने लिखा है ना, तो वहाँ वो टिक करना है, यहाँ ये टिक करना है। इसका मतलब पॉजिटिव क्वेश्चन हो गया। क्रिएट क्या करना है? Language rich environment in her class. वो अपनी क्लास में क्रिएट करना चाहती है इसको। सी सूट, उसे क्या करना चाहिए ये पूछा गया है। अब पहला में लिखा गया establish a language lab in her class. स्थापित करने के लिए कह रही है। क्या स्थापित करने के लिए कह रही है बाबू? तो भाषा प्रयोगशाला स्थापित। जब भी एस्टेब्लिश वगैरह आए ना तो वो निगेटिव सेंस में चला जाता है अंग्रेजी में। एस्टेब्लिश यानी एक तरह से एस्टेब्लिश कर देना, स्थापित कर देना, लैंग्वेज लैब स्थापित करने की बात कही गई है पहला। दूसरा लिखा गया है motivate parents to buy language games and activities. यहाँ पे क्या लिखा है इन्होंने? लिखा है, शब्द इस्तेमाल किया है बाई, खरीदने के लिए इन्होंने कहा। तो खरीदने वगैरह वाला अगर नहीं भी पूरा समझ में आ रहा तो इतना पता चल रहा है ना बाई मीन्स खरीदना होता है। तो खरीदने वाला क्या होगा? ऑप्शन गलत हो जाएगा ना। आपको टीचर क्यों रखा गया है वहाँ पे? टीचर इसीलिए रखा गया ना कि आप जाके अच्छे तरीके से पढ़ाओ, ऐसा नहीं को आप बेचना सामान स्टार्ट करते हो, गवर्नमेंट आपको पेमेंट करती है ना। तो ये भी ऑप्शन क्या हो जाएगा बाबू? गलत हो गया। दो ऑप्शन गलत हुए ना। यहाँ स्थापित करने के लिए कहा जा रहा है, क्या प्रभाव पड़ेगा लैंग्वेज से? लैंग्वेज क्या होना चाहिए? हमने बताया है कि ज़्यादा से ज़्यादा उससे प्रयोग करना, यूज करने पे बल देना चाहिए। अपॉर्चुनिटी, अंग्रेजी में देखा जाए अपॉर्चुनिटी, बार बार अवसर देने की बात होनी चाहिए। अवसर मिलेगा तभी बातचीत करेगा, तभी तो समृद्ध वातावरण कहलाएगा। देखते हैं किसमें अपॉर्चुनिटी वगैरह लगा हुआ, देखना है, टिक करना, आगे बढ़ना है।
तीसरा देखिए, provide an opportunity where the language is seen, noticed and used. आगे बाबू यूज्ड आया, अपॉर्चुनिटी आया बाय चिल्ड्रन, चिल्ड्रन के द्वारा ये सारे कार्य हो रहे हैं, तो क्या ये सही हो जाएगा? देखना था, टिक करना था, आगे बढ़ना था। क्या है इंग्लिश में, जैसा हिंदी है वैसे इंग्लिश है। अगला देखिए, ask student to use only English. Only English क्या हुआ? ओनली शब्द आया। हमने बताया था कि केवल वाले जो शब्द होते हैं ना वो गलत होते हैं। ओनली आया, मैं काटूंगा ना, ये मैंने काटा, जो बच गया मेरा वो करेक्ट आंसर, ये बचा था करेक्ट आंसर। कुछ लगता है कि अंग्रेजी में कुछ है? कुछ नहीं है बहुत, देखना था, टिक करना था, आगे बढ़ना था। वैसे पढ़ लेते हैं कि क्या लिखा गया है। Ask student to use only English while communicating in the class with peers, यानी जो पीयर्स हैं, पीयर्स मीन्स क्या हो गया, जो साथी हैं उनके, छात्रों के साथियों के साथ कक्षा में संवाद करते समय केवल अंग्रेजी का उपयोग करने के लिए। तो बाबू ये क्या हो, केवल अंग्रेजी का उपयोग किया जाएगा तो बाकी सब भाषा कहाँ जाएगा? हमने हमने पहले से याद करके रखा है हिंदी में कि वो बहुभाषी जो होता है एक संसाधन के रूप में कार्य करता है, तो उसके लिए भी ये गलत हो जाएगा ऑप्शन। तो ये क्या हो गया गलत, जो बची है वो मेरा करेक्ट आंसर 136 का 3 होगा। किसी को कोई दिक्कत हो तो जरूर बताना बाबू। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये है लिटरेचर के बारे में। लिटरेचर के बारे में क्या कहा गया है, तो literature for children is considered as a या an dash dash reading. Literature में साहित्य, इतना तो पता है ना, लिटरेचर आप लोग पढ़ते हैं, पढ़ते हैं ना लिटरेचर, अंग्रेजी का लिटरेचर है, आप तो पहले ही कहते हैं इंग्लिश का लिटरेचर नाइन्थ क्लास का, टेंथ क्लास, वही लिटरेचर के बारे में कि बच्चों के लिए साहित्य को डैश डैश पढ़ने के रूप में माना जाता है, किस रूप में पढ़ने के किस रूप में माना जाता है, ये पूछा गया है। साहित्य जो होता है। पहला लिखा addition, additional burden on, additional means एक तरह से अतिरिक्त समझिए, बर्डन मीन्स बोझ हो गया, तो ये बोझ क्या होगा, ये क्या आपको सही लग रहा, कहाँ गया मेरा ये बर्डन लग गया, तो बर्डन क्या सही लग रहा है, निगेटिव सेंस में है ना वो, बर्डन मीन्स क्या, एक तरह से बोझ या बाधा, एक तरह से रुकावट, एक तरह से देखा जाए तो बर्डन कर दिया, रुकावट कर दिया हमने, तो ये क्या निगेटिव सेंस में नहीं है, है ना बाबू? कुछ नहीं है अंग्रेजी, बस देखना है, टिक करना, आगे बढ़ना है। ये हटाया मैंने। ऑथेंटिक सोर्स ऑफ, अब ऑथेंटिक सोर्स, प्रामाणिक स्रोत, प्रामाणिक ऑथेंटिक जो न्यूज़ होता है, अरे सर जो हम जब हम न्यूज़ देते हैं अपने चैनल पे कहते हैं ऑथेंटिक चैनल, कोई कोई कमेंट करता है, कुछ तो पॉजिटिव है ना, पॉजिटिव है ना, तो बस टिक करना, आगे बढ़ना है। इसको टिक कर दीजिएगा, एक नंबर पा लीजिएगा। आगे देखते हैं क्या लिखा गया, लेकिन वो भी तो पढ़ना होगा। हिड्रेंस मटेरियल, मतलब ये बाधा सामग्री एक तरह से कह लीजिए, तो ये क्या हो गया निगेटिव सेंस में हटा। अगला क्या लिखा गया है, तो ये लिखा है इंस्पिरेशनल सोर्स, यानी प्रेरणादायक सोर्स, प्रेरणा वगैरह से बढ़िया है कि ऑथेंटिक सोर्स। वैसे भी देखा जाए तो जो लिटरेचर होता है वो पढ़ने में या, या भाषा के रूप में एक ऑथेंटिक स्रोत के यानी प्रमाणिक स्रोत के रूप में माना जाता है। तो करेक्ट आंसर हुआ 137 का 2। ज़्यादा कुछ परेशान नहीं होना था, देखना था, टिक करना था। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। पॉजिटिव वर्ड ढूंढना है, टिक करना, आगे बढ़ना है। इसके बारे में तो थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है 138, which on, which one of the following is not a form of literature for children.
इसमें से ध्यान से देखिएगा, not a form of literature for children, ये भी किससे संबंधित बाबू है? तो ये भी साहित्य से संबंधित है। इसमें बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा हम बच्चों के लिए साहित्य का एक रूप नहीं है, कौन सा जो है साहित्य से रिलेटेड नहीं है, ये बताना है बच्चों के लिए। तो साहित्य नहीं है, एक तो हो गया पिक्चर बुक, तो ये तो हो ही जाएगा, बुक्स का नाम ही आ गया, तो ये हो गया। दूसरा हम छोड़ देते हैं, दूसरे के बारे में हम चर्चा करेंगे। तीसरा आया है आपका, ये है मिथ्स एंड लीजेंड्स, ये भी होता है, यानी मिथक जो होता है, जो स्टोरी वगैरह होता है लीजेंड्स के बारे में, वो हो जाता है। तो ये क्या हो गया आपका, ये भी मतलब है साहित्य के रूप में। Tales of heroes of story, इतिहास के नायकों की दास्तां के बारे में कहा गया, तो ये भी क्या हो सकता है, लिटरेचर, लिटरेचर हो सकता है। मतलब इस तरह की कहानी वगैरह आपको मिला होगा। लेकिन एक शब्द इसमें आया है और ये है आपका ये टू सोर्स। ये क्या होता है, इसको हम लोग शब्दावली के नाम से जानते हैं, शब्द बैंक के नाम से जानते हैं। थोड़ा सा अंग्रेजी आपको जानना होगा, अगर इसके बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है तो जो स्टार्टिंग में सीखे रहते हैं उनसे भी पूछिएगा, बता देंगे। कंप्यूटर वगैरह जो चलाते हैं ना, वहाँ रिसोर्स वगैरह आता है तो उसको देख के क्या कर सकते हैं, टिक कर सकते हैं। इसे हम लोग शब्दकोश या शब्दावली के नाम से जानते हैं। बस आपको प्रीवियस ईयर बनाना चाहिए, इन सब शब्दों को खोजना चाहिए डिक्शनरी में, खोज लेंगे तो दोबारा दिक्कत नहीं होगा। तो ये सब क्या होगा, लिटरेचर से संबंधित हो गया। ऐसे भी लग रहा है कि ये थिसर्स वगैरह क्या लिखा है समझ में नहीं आ रहा, ये तो समझ में आ रहा है, इस तरह का कहानियाँ हमने सुना है, इस तरह की हिस्ट्री वगैरह ठीक है, ये बुक वगैरह ठीक है, इस तरह हो सकता है। लेकिन ये अजीब सा लग रहा है, तो देखने से भी अजीब लग रहा है। जब अजीब लग रहा है तो ये क्या हो जाएगा, मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा एक सौ अड़तीस का दो। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। Question number 139, which one of the following statements is not correct. यहाँ पे लिखा गया है नॉट करेक्ट, यानी कौन सा सही नहीं है अबाउट प्रिंट रिच एनवायरनमेंट। हमने इससे पहले भी आपको बताया है हिंदी में प्रिंट रिच एनवायरनमेंट के बारे में, प्रिंट समृद्ध वातावरण के बारे में। समृद्ध प्रिंट समृद्ध वातावरण जब भी ऑप्शन आएगा तो हमने बताया कि वो पॉजिटिव होता है, उसे टिक कर दीजिएगा। तो इसमें बताया गया कि इनमें से कौन सा ऑप्शन इससे संबंधित नहीं है, कौन सा स्टेटमेंट इससे संबंधित सही नहीं है, प्रिंट समृद्ध वातावरण से संबंधित नहीं है। पढ़िए, जरूर इसमें कोई निगेटिव होगा, नहीं वगैरह लगा होगा, जिसको देख के काट के आगे आपको बढ़ना चाहिए। पहला देखते हैं क्या लिखा है, it consist of context based relevant materials for children such as pictures, rhymes, stories. जो आपके पिक्चर हैं, यानी जो चित्र हैं, कविता है, कहानी है इत्यादि है, ये बच्चों के लिए। तो देखा जाए तो जो भी आपके पास जो कॉन्टेक्स्ट बेस्ड रिलेवेंट मटेरियल्स होता है वो बच्चों के लिए होता है। जैसे आपने देखा होगा पिक्चर्स होते हैं, यानी चित्र होते हैं, कविताएं होती हैं, कहानियाँ होती हैं, ये सब तो होते हैं। तो ये देखिएगा तो नॉर्मल रूप से अगर आप ज़्यादा हिंदी नहीं भी जानते हैं तो पिक्चर, Rhymes, stories for children, in children के लिए कहा गया है। थोड़ा सा पॉजिटिव आपको दिख रहा होगा। दूसरा देखते हैं क्या लिखा गया। Once the material is pasted on walls it should not be removed. यहाँ पे देखिए नॉट लगा हुआ भी है, नॉट बी रिमूव्ड करने के लिए मतलब वहां से नहीं हटाने के लिए कहा गया, फॉर द होल सेशन, यानी पूरे सेशन में, पूरे सत्र में जो भी सामग्री है उसको दीवार से चिपका दिया गया है, उसे हटाने की बात नहीं कहा गया है। तो क्या ये सही हो सकता है? मान लीजिए उससे भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट कुछ दिखाना हो तो वहाँ पे दिखा सकते हैं ना, हो सकता है उससे जो बच्चे हैं रूबरू हो सकते हैं, तो वहाँ पे चेंज भी होना चाहिए। एक तरह से ऐसा लग रहा है ना, प्रेशर करके कहा जा रहा है कि उसको हटाना नहीं चाहिए, नहीं हटाना है। तो जब भी इस तरह के ऑप्शन आते हैं तो हम लोग हिंदी मीडियम में क्या करते हैं, काट देते हैं ना, तो यहाँ भी काट देंगे, यहाँ पूछा नहीं, नॉट करेक्ट, यहाँ भी नॉट वाला आ गया, इसको टिक करेंगे और एक मार्क्स आपका फिक्स हो जाएगा। बाकी सब भी देख लीजिए। पिक्चर्स या poster give children an opportunity to talk about things, यानी जो भी चीज़ें हैं ना उसके बारे में अपॉर्चुनिटी देना बातचीत करने के लिए, ये तो पॉजिटिव सेंस में है ना, बातचीत करने से क्या होगा ना, भाषा का विकास होगा। दूसरा चौथा देखते हैं, encourage children to create their own poems, posters, story. अब यहाँ क्रिएट करने के लिए भी बात कहा गया है, क्रिएट वाले ऑप्शन वैसे भी सही होते हैं क्योंकि बच्चे इसमें इन्वॉल्व होंगे, वो क्रिएट करेंगे, आ, करके सीखेंगे एक तरीके से, ये तो बहुत बेहतरीन होगा। On poems, poster, stories, it is display them in the class, उसे डिस्प्ले करने के लिए भी क्लास में बात कहा गया है। देखा जाए तो ये सब क्या है, पॉजिटिव सेंस में, एक ही निगेटिव सेंस में है ऑप्शन नंबर टू। उनतालीस को देखना था, टिक करना था, आगे बढ़ना था। अब इतना देखने के बाद तो मुझे तो नहीं लगता है कि आप लोगों को इंग्लिश में दिक्कत होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 140 देखिए इसमें क्या लिखा गया है, चलिए पढ़ते हैं इसमें। A teacher gives a task, एक शिक्षक एक टास्क देता है of dialogue completion of class five student. Class five के स्टूडेंट को एक डायलॉग पूरा करने के लिए देता है। डायलॉग मीन्स क्या हो गया, एक संवाद पूरा करने के लिए देता है। संवाद पूरा करने का एक कार्य देता है उन्हें, किसको, को क्लास फाइव के स्टूडेंट को। आगे देखते हैं क्या लिखा गया, the role of of this task in language learning will be, यानी भाषा शिक्षण या भाषा सीखने में इस कार्य की भूमिका क्या होगी, इस रोल की भूमिका क्या होगी, ये पूछा गया है। मतलब जो भी उसने डायलॉग पूरा करने के लिए दिया गया है क्लास फाइव के स्टूडेंट को, तो इसका क्या भूमिका है, इसका क्या रोल है भाषा सीखने में, ये पूछा गया है। पहला लिखा गया है टीचिंग ऑफ स्ट्रक्चर। आपको लगता है टीचिंग ऑफ स्ट्रक्चर हो सकता है? किसी एक चीज़ को जब भी इंडिविजुअल इंडिकेट करता है तो वो ऑप्शन क्या होता है, गलत होता है। वैसे भी ये किसके बारे में है, कोई डायलॉग के बारे में, यानी क्या है, संवाद के बारे में है। डायलॉग जो होता है, संवाद जो होता है उसके बारे में है। तो ये किसके साथ इंडिकेट होता है, हमने बताया कि डायलॉग या संवाद वगैरह जब भी ऑप्शन आए तो हिंदी में हमने समझाया आपको, हिंदी का जब हम लोग सोल्यूशन दे रहे थे तो, तो वो किससे संबंधित होता है, तो वो होता है कम्युनिकेशन से या कन्वर्सेशन से तो यहाँ पे देखा जाए तो स्ट्रक्चर एक इंडिविजुअल एक चीज़ को इंडिकेट कर रहा है, जिसके कारण ये क्या हो गया, गलत हो गया। ऑप्शन दो पढ़ते हैं कि क्या लिखा गया है, the separation of spoken and written forms of language, यानी ये अलग करने के लिए बात कहा गया है, सेपरेशन करने के लिए बात कहा गया है, किसको किसको को spoken and written form of language, यानी स्पोकन एंड रिटन फॉर्म को आ, मतलब रिटन फॉर्म ऑफ लैंग्वेज यानी भाषा को अलग करने के लिए कहा गया, भाषा के स्पोकन फॉर्म और रिटन फॉर्म को क्या कह रहा है, ये अलग करने की बात कहा गया है। तो ये तो ऐसे भी गलत है निगेटिव सेंस में, जबकि हमें इसका पॉजिटिव सेंस निकलना चाहिए क्योंकि यहाँ संवाद दिया हुआ है। तीसरा पढ़ेंगे लेकिन चौथा पढ़ लेते हैं उससे पहले, to provide frequent feedback only on grammatical errors, only के कारण क्या है, ये ऑप्शन गलत है। तो तीन ऑप्शन गलत मिल गए तो एक ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। पढ़ भी लीजिए क्या लिखा गया है, और facilitate conversation by giving specific language practice using formulaic expression. तो यहाँ पे एक एक्सप्रेशन की भी बात कही गई है, साथ में यहाँ कन्वर्सेशन की भी बात कही गई है कि आपको एक एक क्या किया दिया जाता है कि एक आपको एक अवसर दिया जा रहा है, एक सुविधा दिया जा रहा है, वो भी बातचीत करने का। तो ये क्या हो गया ना, पॉजिटिव सेंस में हो गया कि आपको कन्वर्सेशन की बात किया जा रहा है, यानी बातचीत करने का मौका दिया जा रहा है। तो डायलॉग पूरा करने में क्या हो जाएगा, एक बातचीत करने का मौका देने की बात कही गई है, और वो भी एक स्पेसिफिक लैंग्वेज प्रैक्टिस के रूप में। तो देखा जाए तो ये करेक्ट आंसर हो जाएगा, बाकी दो वैसे भी गलत है। हमने बताया कि यहाँ पे स्ट्रक्चर की बात किया जा रहा है किसी इंडिविजुअल की, यहाँ पे सेपरेशन की बात किया जा रहा है, दो का दोनों में निगेटिव आ गया, तीसरा में ओनली शब्द के कारण ये गलत है। तो देखा जाए तो तीनों में तीन निगेटिव सेंस निकल गए, तो जो बच गया वो मेरा क्या हो जाएगा, correct answer. Question number 141, using realia in the language class means bringing. पूछा गया, अगर आप ऐसे देख लें कि रियलिया का मतलब क्या होता है, क्या लिखा गया, तो दिक्कत होगा, लेकिन इसको समझने का प्रयास कीजिए। इन्होंने लिखा लैंग्वेज क्लास यानी भाषा वर्ग में, या इन द लगाए ना, इन द लैंग्वेज क्लास भाषा वर्ग में, रियलिया को रियलिया ही रहने दीजिए, ऑप्शन से इसे खोज लीजिएगा तो मिल जाएगा। तो भाषा क्लास में रियलिया का उपयोग करने का अर्थ है मीन्स ब्रिंगिंग, यानी क्या ला रहे हैं, ये पूछा गया। इतना समझ में आया ना। अब ऑप्शन पढ़िए, खुद ही समझ में आएगा। Real life situation to communicate, realia हो गया रियल लाइफ फैक्ट्स। तो यहाँ पे क्योंकि यहाँ पे रियल लाइफ दिया गया है, तो real life situation to communicate, जो भी रियल लाइफ का सिचुएशन है, जो भी परिस्थिति है, वो लेकर आना। तो जाहिर सी बात है कि वो परिस्थिति तो ला नहीं सकते रियल लाइफ का, परिस्थिति जैसा हो रहा है, जो सिचुएशन है वो आप क्लासरूम में ला सकते नहीं ला सकते ना, तो ये हो जाएगा ऑप्शन क्या हो जाएगा बाबू, गलत हो जाएगा। अगले ऑप्शन पे देखते हैं, real objects as teaching aids, क्या आप शिक्षण जो टीचिंग एड्स मीन्स क्या हो गया, शिक्षण सहायक सामग्री। तो शिक्षण सहायक सामग्री में जब माइक्रो टीचिंग आप लोग कर रहे थे वो रियल ऑब्जेक्ट्स का प्रयोग कर रहे थे। रियल ऑब्जेक्ट्स यानी जो भी चीज़ पढ़ाना होता था उससे संबंधित वास्तविक जो वस्तु होता था उसे ले जाके दिखाते थे। इससे क्या पड़ता था प्रभाव, क्यों इसका उपयोग किया जाता था, तो ये बताया भी गया होगा आपको माइक्रो टीचिंग में। तो क्या आपने इसका प्रयोग किया है माइक्रो टीचिंग में? तो देख के ही लगता है कि इसका तो हमने प्रयोग किया है, तो ये पॉजिटिव है ना। वो वो क्वेश्चन हमने देखा पॉजिटिव है, इसको भी देखा पॉजिटिव है, और आपने प्रयोग भी किया है बीएड सेशन में, तो ये क्या हो जाएगा, मेरा करेक्ट आंसर होगा। बाकी सब पढ़ने की जरूरत भी नहीं है, आगे बढ़ सकते हैं। नहीं पढ़ लेते हैं realistic objective, objectives and target. अब देखिए ये ऑब्जेक्टिव्स एंड टारगेट की बात कहा गया है, उद्देश्य और लक्ष्य की बात कहा गया है फॉर लर्नर्स, यानी जो सीखने वाले हैं उन, उनके लिए इन्होंने ऑब्जेक्टिव्स एंड टारगेट की बात की, उद्देश्य और लक्ष्य की बात कहा गया, तो ये हो गया निगेटिव। अगला देखते हैं real level of child's learning to the knowledge of parents. अब पेरेंट्स के ज्ञान की चर्चा यहाँ पे आ गई है, तो ये भी क्या हो जाएगा, निगेटिव सेंस में हो जाएगा। ये पॉजिटिव कब हो सकता है, कोई ये पॉजिटिव हो सकता है जब भाषा सीख रहा हो बच्चा, भाषा सीखने के बाद जब वो आ, मतलब वो जब बच्चा घर पे जाता है उसका प्रयोग करने में ये लोग सहयोग करते हैं, तो वहाँ पे पॉजिटिव हो सकता है। तो यहाँ पे उनके ज्ञान की चर्चा हो रही है, तो ये क्या हो गया निगेटिव सेंस में। और जो मेरा करेक्ट आंसर था इकतालीस का दो था। चलिए आगे बढ़ते हैं, मेरे ख्याल से दिक्कत नहीं होना चाहिए आपको। Question number 142, the multilingual nature of the Indian classroom must be used as a resource so that. अब ऐसे समझिएगा तो आपको समझ में नहीं आएगा, अब उसको तोड़ना सीखिए। The multilingual nature, multilingual means क्या हो गया, जो बहुभाषी होता है, मल्टीलिंगुअल यानी मल्टी मीन्स क्या होता है, बहुत ज़्यादा, को जो बहुभाषी प्रकृति है उसके बारे में कहा गया। Of the Indian classroom must be used as a resource, उसको प्रयोग किया जाता है एक संसाधन के रूप में, यानी जो भी भारतीय क्लास रूम होता है वो भाव बहुभाषी प्रकृति को क्या उपयोग में किया जाता है, एक संसाधन के रूप में प्रयोग किया जाता है। ये पहले भी हमने हिंदी भाषा में लिखवाया है, कुछ समझने में दिक्कत नहीं हो रहा, उसको तोड़िए, तोड़ तोड़ के समझने की कोशिश कीजिए। सो that, और ये कब होगा ना, बार बार आप प्रैक्टिस कीजिएगा तो। सो that मतलब इसका प्रयोग क्यों करना चाहिए ये पूछा गया है। तो पहला लिखा गया every child feels secure and accepted. अब बताइए प्रत्येक बच्चा इसका उपयोग करते हैं, यानी बहुभाषी को एक संसाधन के रूप में प्रयोग करते हैं, इससे क्या होगा ना, every child feels secure and accepted, यानी वो क्या, वो क्या होगा, सुरक्षित और स्वीकृत समझेगा। तो ये तो आपका पॉजिटिव है ना, ऊपर में पॉजिटिव नीचे में पॉजिटिव मारेंगे, ठीक, एक नंबर आपको मिल जाएगा। लेकिन देखेंगे चार ऑप्शन और ये क्या लिखा गया है। एवरी चाइल्ड, ये भी एवरी चाइल्ड के बारे में कहा गया है, लेकिन एट द सेम पेस, यानी एक सेम पेस के साथ वो क्या करते हैं, सीखते हैं, यानी एक सेम गति के साथ सीखते हैं। क्या सभी बच्चे सेम गति के साथ सीखते हैं? नहीं सीखते हैं ना बाबू, नहीं सीखते हैं। कोई ये निगेटिव सेंस में हो गया और ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। यहाँ पे हमने देखा सेम पेस और सीखने की बात कहा गया है, तो वो क्या हो जाएगा, आपका ऑप्शन गलत हो जाएगा, क्योंकि सभी में व्यक्तिगत विभिन्नताएं होती है, पहले से ही बताया गया है। Children can learn many languages. अब यहाँ पे बहुत सारी भाषाएं सीखने की बात कहा गया है, तो ऐसा तो कुछ नहीं लग रहा, बहुत सारी भाषाएं वो इंग्लिश के क्लासरूम में आया है। और ये आप देखेंगे ना बाबू, यही क्वेश्चन आपको, अ, हिंदी में भी पूछा हुआ, केवल ट्रांसलेट कर दिया गया है। अगला लिखा गया है the teacher develops language proficiency. अब यहाँ पे प्रवीणता की बात कहा गया है कि, अ, शिक्षक जो होता है भाषा प्रवीणता विकास करता है। तो ऐसा लग रहा है कि भाषा प्रवीणता और भी चीज़ें हो सकता है, लेकिन एक संसाधन के रूप में पूछा गया, बच्चों के संदर्भ में पूछा गया है, तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, क्योंकि एवरी चाइल्ड उससे क्या होता है ना, सिक्योर फील करता है और स्वीकृत फील करता है कि हाँ मुझे भी स्वी-, स्वीकार किया गया है। सभी, सभी को अगर आप मानते हैं, सभी लैंग्वेज को अगर आप मानते हैं, किसी को इनकार नहीं करते हैं, सभी का आदर करते हैं। तो देखना था, टिक करना था, आगे बढ़ना था। तो ये हो गए हैं क्वेश्चन। एक और क्वेश्चन हम लोग कर लेते हैं और ये लास्ट क्वेश्चन होगा क्योंकि इसका पार्ट टू भी आना है। 143 एंड लैंग्वेज टेक्स्ट बुक, यानी जो भी आपका भाषा का टेक्स्ट बुक है, फॉर क्लास वन स्टार्ट्स, यानी क्लास वन के साथ ये रहा। और language text book for class one starts with pictures, poems and stories. किसके साथ स्टार इन्होंने किया है, स्टार्ट किया है, इन्होंने शुरुआत किया है, तो पिक्चर्स के साथ, पोएम्स के साथ एंड स्टोरीज के साथ, यानी कहानियों के साथ, कविताओं के साथ और जो भी चित्र हैं उसके साथ। एंड एंड्स विथ अल्फ़ाबेट। क्या बात है, इन्होंने स्टार्टिंग जो किया है पिक्चर, पोएम एंड पोइट्री के साथ किया है और अंत कब किया है, अल्फ़ाबेट, यानी ए बी सी डी पे इन्होंने अंत किया है। ठीक उल्टा इन्होंने काम कर दिया है। Which approach does this kind of arrangement reflect in language pedagogy. ज़्यादा कुछ नहीं करना है आपको, यहाँ देखना था कि क्लास स्टार्ट कैसे किया है इन्होंने, with pictures, poem and stories, यानी कक्षा एक के अंग्रेजी पाठ्य पुस्तक का स्टार्ट इन्होंने किया है चित्र से, कविता से, कहानी के साथ, और अंत इन्होंने किससे कर दिया है, तो अक्षर के साथ समाप्त किया है, जो भी ये अल्फ़ाबेट होता है उसके साथ एंड किया है। अब इसमें पूछा जा रहा है कि भाषा शिक्षण में इस तरह की व्यवस्था किस दृष्टिकोण को, यानी किस अप्रोच पूछा गया, किस दृष्टिकोण को दर्शाती है, ये पूछा गया है। अब ऑप्शन आपके सामने ये है, पहला एक्लेक्टिक अप्रोच, दूसरा है आपका बॉटम अप अप्रोच, तीसरा है टॉप डाउन अप्रोच और चौथा है लैंग्वेज अक्रॉस करिकुलम अप्रोच। अगर आपको यहाँ पे अगर कुछ भी समझ में नहीं आ रहा तो एक चीज़ आपने एक चीज़ गौर किया होगा ना कि पहले इन्होंने पूरा पूरा चीज़ लेके आया है, यानी पूरा बड़ा बड़ा चीज़ें लेके आया, पिक्चर, पोएम, स्टोरी, सबका प्रयोग इन्होंने किया है और इन्होंने अल्फ़ाबेट से एंड किया है, यानी छोटी चीज़ से एंड किया है। तो ऐसा लग रहा है ना कि सबसे टॉप पे पहले पहुंच गया, फिर लास्ट में डाउन आया है, तो कुछ करना ही नहीं था, देख के इसको टिक करना था टॉप डाउन अप्रोच को, क्योंकि इन्होंने क्या किया ना, पहले टॉप लेवल पे सारा चीज़ पढ़ा दिया, पिक्चर, पोएम, स्टोरीज, उसके बाद ये डाउन में अल्फ़ाबेट ए बी सी डी पे आ रहे हैं, तो इसे क्या करते हैं हम लोग, top down approach, in top down दृष्टिकोण के नाम से इसे जानते हैं। बाकी सब आपका ऑप्शन है। पहला है आपका उदार दृष्टिकोण, इसको उदार दृष्टिकोण कर सकते हैं।
दूसरा है bottom approach, bottom up approach, यानी बॉटम मीन्स नीचे से ऊपर जाने का अप्रोच को नीचे से ऊपर तो जा नहीं रहा, ऊपर से एक तरह से देखा जाए तो नीचे आ रहा है, टॉप से डाउन आ रहा है, तो ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। कुछ करना ही था, देखना तो उत्तर देना था। अगले क्वेश्चन पे आप देख सकते हैं कौन सा क्वेश्चन है, इसका आंसर देना चाहें तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और हमें बताइएगा कि ये कैसा लगा। अगर आप लोगों को अच्छा लगता है कि आगे कंटिन्यू करेंगे, नहीं तो यहीं पे एंड कर देंगे। तो आज इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक देखते रहें, बने रहें Hindi Club पे। धन्यवाद।
सब्सक्राइब कीजिए Hindi Club को, दबाइए इस बेल आइकॉन को ताकि हमारा वीडियो आपको मिले सबसे पहले। शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी इसका लाभ उठा सके। ये सब बिल्कुल फ्री है।